सर कोटा चलते हैं कुछ होरर किस्सा या स्टोरी हम लोग एक फ्लैट में रहते थे और यह कौन से साल की बात है यह दो हजार ग्यारा की 2011 में, actually मैं कोटा शुफ वता अपना टीचिंग करीर के लिए तो हम तीन दोस्त रहते थे वहां पर अभिनाश, अक्कु, अक्कु इस अश्विनी और मैं तो हम लोग तीनों दोस्त वहां रहते थे तो बहुत आराम से हम चिलते हैं कुछ नहीं था तो एक बार हम लोग ने क्य मनाली गया उपा था यह उसने खुद बढ़े तो बिलेट चलाने का सुक तो बिलेट से घूमने का बहुत शौक था। तो कोलेज टाइम पर मनाली गया उपा था तो ऐसे सडके उतरते हैं तो वह अतर पे आ ज्थार जाडी के सामने एक आद्म ए गौड़त घड़े वर इन उसका ही कहना था तो ऐसे हम लोग बैटे हुए थे तो अभिनाश का फोन जो था वो उस तरफ तदू से रूम में अगले देन हम लोग पहुंचे तो हमारी एक रेसेप्शनिस थी उशा तो वह आके बोलती कि अभिनाश सर आपने में को रात को क्यों किया मैंने तुमको क्यों ठीक है तो नार्मल है वो सकता है मिला दिया उसने क्या पता बड़ता है बट उस दिन के बात से चीज़ें ऐसे धिर धिरे ऐसे कुछ होता नहीं था नुकसान होना आप तीन लोग घर में हो बढ़िया कमा रहे हो चमनी नहीं बच रही है फिजिकल लॉस हो रहा ऐसे अक्को तो वो आया हुआ था तो वो भी हमारे साथ ही काम कर रहा था उस टाहिन पर तो वे हमारे फ्लैट में आगे रहन लग गया तो उससे पहले एक इंसिदेंट हुआ था वो मैं आपको बतना बूल गया तो हम तीनो एक दिन हमने प्लान बना है मूवी देखने का आज होरर तो वो भी देखने के उस टाहिन रिलीज हुई थी वो तो खेक है तो हम लोग ने खाना वाना खाया फिर यसे हम हमारी पार्किंग में घूम रहे थे अभिनाश को सामान लेने गया हुआ था तो हाँ पर हमारे एक चौकिदार था राम दयाद तो बूतों का मौल बन गया थ तो आप रामने सकता भी है तो आवड तो आप राजस्तान वो पर तुने भूत तो भूतिन गए तूछे बितने जाओ तो भई राजस्तान को भूत कहा देखने जाओं जाओं जो बश्तित दोडयन द गई हम ऐसे उससे उसे उसमाजे गर र रहे थे तो पीचे से एक अंट इस भूट रहता है अब अक्कौ मुझे देखे और मे देखे यार यह तो अपना ही फलाट है क्या बोलके चली गई और गोल चली गई अब जब तक है पता नहीं तो नहीं है और आगे लाइफ खेल गई कि अग्षा कर रहे हैं, बिल्कुल और जब आपको पता लग जाना तो चाहिए ना ओ, फिर होता है फिर पंगा भी चल रहा है थो क्यों चल रहा है आवाज कर रहा है और एक श्रा वाज कर रहा है बिल्कुल हो गार तो हम उससे पहले कभी एंगल नहीं सुचा ना आपने अज़े उससे पहले भी हमारे मकान मालिक ता उसका घर हमारे जस्ट पीछी था तो हमारी बालकनी तो इसके घर में खुलती थी किछन के पास में तो ऐसे बोलता था आके दो तीन दार उसमें बोल अब भी फिखेंगे अज़े उदर बालकनी में शेग्रेट में पिया करो तो उसमें पीते ही नहीं है तो अब आशिया से बात करो तुम लोग वह अंपर खड़े वापे स्के जीड़े पीत हो तो दो तीन बार दीख ले में तुमको रात कोरता हूँ तो तो बन्ध ही रहती कि इतै ने बॉन और कि अ को इन के बहुए कं sotto अबीनाश को अउन्हों ने कहा थे बातु अब जाए यह फिर मेरे सामने नहीं गए बात वर फिर हम लोग आ गए हमने ृदि भी अभिनाश स्वकनारीश को शुच नहीं है तो इसे वर डिसकसिन हों के नहीं कुछ रिपूर्ट होता था इंसेनेट तो हम लोग ऐसी उसका बढ़ दी था एड जुलाई की बात है तो सेवन जुलाई रात को हमने उसका प्लान मनाए कि यह कट करेंगे अपन वो आया शाम को छे बजे उसकी तवध कराब हो दीजे बुखार हो था तो रेस्ट कर ले तो ब वापस लेड़ास हो या हम सफाई कर लेगे तो वह लेट गया उसके हालत बहुत ज़्यादा उठा भी जाता है उसके सारा देक लाया थे तो सीन ऐसा था कि बेड पर लेटा हुआ है इधर मैं जाड़ू लेकर सफाई कर रहा हूं उधर अकू बेड के जस सामने गेट था औ वह वहाँ पर सफाई कर रहा है वह बंदा जो अभी उठनी पा रहा रहा था उसे नाइंटी डिग्री पर यू खड़ा था यू कमर से यू ऐसे अंडर्टेकर अंडर्टेकर बिल्कुल इग्जाक्ली अब देखा वह यू कह यू खड़ा होता है मुंडी नीचे यूहाँ अब बॉलता है वह आप से बात करना चाहती है क्या वह सामने वह अक्कु कहड़ा था उसने देखा यू इधर देखा इधर देखा कोई नहीं है जाड़ चुड़ा चिदा फ्लैट के बार चिल ला था अभी नाज अभी नाज जिसको क्या हो गया अभी नाज भाग क्या अभी किरट बोले वह आप से बात करना चाहती है और आवाज में भी चेंज आ रहता है वही आवाज थी नहीं आवाज भी शेकी से आवाज थी बस और वह आप से बात करना था आवाज में कोई चेंज नहीं था फिर मैं इसको लेकर चल भाल जाए गहीं पर तो मेरे कंदे एक तक बिना आंक जपका है उसको देखे जारा और मैं उसको देख रहा हूं इदर क्या हो गया है मैंने गाड़े रिवर्स ली पार्किंग से उतारी तो हमारे जो फ्लैट था उसके कॉर्णर से भूमते हैं मैं एक नीम का पेड़ था बड़ा था तो बस मैंने इस नीम के पेड़ को क्रॉस किया वह मेरे को आज ही मैं लो गूजबंस देता है जैसे क्रॉस किया तो इसकी बॉड़ी से एक एनरजी वाइब्रेशन निकला बहुत तकड़ा वह यहां से ट्रावल करके यह गया पूरा औ और अब सेकंड आपके ओपर आपको बता दो टाइम कि वह जो वाइब्रेशन आया ना इतना स्ट्रॉंग वाइब्रेशन था एक से लिए एकसेलेटर से प्रट गया स्ट्रिंग से हाथ अट गया ऐसे एक अथ इधर था एक आथ तो यह होगया हाथ पूरा गाड़ी यह भा उसको वह पूरा छे वजे के बाद सबकुछ ब्लैंक है वो कुछ ही याद नहीं है फिर हम स्टेशन गये उसको उपलेटर गरा खिलाई फिर हम किसी और दोस्त की धर पर जाके वहां पर उसके वाद उसको फ्री के आनल तो जायांसे तू इसका वो नहीं है तेरा फिर पर आपकोर की ऑड़ा है गड´ फिर शोए दिनाश मुट्रॲण के गाड로 वापस से चिलानी के आवाज गड़ा था i.s. इस बार दो रहे हो यहाम। अधर अविनाश नीचे चटाई बे सुटाता हूँ, वो सुवाया पड़ा उसको के मतलब ही नहीं है तो ऐसे चोटरोड इंसिडेंट हुए पड़को बड़ा नहीं हुआ फिर एक दिन अविनाश अकेला रुका तो उसको बहुत स्ट्रॉंग प्रेजिंस फील हुए थी तिन हम देली आयोए थे किसी काम से अविनाश अविनाश को था कि तो अकेला मत रुकना यहां पर तो चला जाना हूँ जब तक मैं अपने आखों से कुछ नहीं दिखला था मैं इस बुल्षिट पर इश्वाश नहीं करता हूँ उसका बहुत क्लियर था कि मैं डरपोग नहीं हूँ जिस दिन मुझे अपने आख से कुछ दिखेगा ना उस दिन ममान लूँगा और ही शोड़ दूँगा फ्लैट वरना मैं नहीं छोड़ दूँगा तो वो उस दिन रात को रुका था और उसने हमें बताया नहीं था बट बाद में आके फिर हमने उससे पूछा तब पता चला था उसने बोला कि तुम लोग चले गए मैं आके बैठगे अपना काम वाम करके और मैं ऐसे बैठा हुआ था मुवी हुई चला के बैठ रहा था फिर अगरन सोते हैं अब थोड़े दे रहता है तो इससे लापटॉप बंद किया उसके बाद से ना ऐसा लगा था कमरे के अंदर कोई है और कोई कॉंस्टेंटली मुझे घूर रहा है मैं अकेला था इतनी बुरी तब मेरी फटी भी थी कि लगाता रहा आप बैट आपके पास में कोई बैठा हुर यू बिल्कुल खड़ा हुए यू घूर रहा आपको तो वो तो उसने बुरी रात फिल किखाा तो पुरी रात फील नी पाया उस दिन और उससेद उसके साथ कुछ भी नहीं नहीं वा हुआ उसके उसके साथ भी नहीं हुआज इस रखका चलिया अपको कभी अकेरा नहीं सुता तो उस रूम में गया था बेड़ के ज़स सामने बड़ा सा मीरर था दोस्ती के लिए कि वाई इसको बड़ा भाता हूँ अभी मेरा का वहाँ उस में नहीं डरता फिर मुझे असा लगता है कि कोई ने कोई है प्रोटेक्शन पिछे टेंशन की बात नहीं मैं अनमान जी को बड़ा भगतू हूँ क्या बता इतने ही इन इसका है वाली नहीं ही डारी जाती है वाकस चले गई थी वहा हूँ जैसे आप बतारे थी मैं पटाओ मेरा एक स््टूडेंट ही है जादा दोसुं डिस्कलू बहा नहीं कर सकता हूँ तो वो कहता है कि सर मेरे पास मैं आप बोलो मैं आप भी आपके सामने बुद्र दिखा दूवाइब यहीं बुला दूगा आपके लिए बोलो नहीं उखे ल eerste इम MAN було सर आपको कुछ निय दूगा वो बोलता है कि सर मैं in dh Khyla tahum सर बहुत दबती आत्माय झूमते you ऐसे खाना खिलाते है नॉर्मल जो खाना होता है वो छोड़ते हैं किसामे थोड़ दर बाद खाना बोलता है मैंने भी नी देखा वो मुझसे बोलता है चलो आपको दिखाऊंगा मैं मुझे नी देखना है मैं यहीं ठीक हूँ क्योंकि मेरा यार एक बहुत सिंपल सा बिलीफ है ठीक मुझे कुछ नी होगा मेरी फैमिली है पीछे है I can't bring anything मैं उसको साव बोलता है मैं कुछ नी ला सकता है तो बड़िया तु कर अच्छा काम कर रहा है खाना खिला पानी पिला जारू बिला कोई लोड़नी है मुझे मत बता तो मैं उससे इंट्राक करता है मैं बहुत अच्छा लगता है बहुत बड़िया और ठीक है आपको पता लगता है कई चीजी जो आप खुद नहीं करते है लोगों को बताते है वैसे ऐसा कहा हो जाता ना अगर तुम लोग शीशे के सामने सोते तो तुमारे बैड के सामने शीशा है तो कुछ ऐसी आक्टे वह शीशा सर वही है ना सर अगर वास्तु दोश ही है तो वह नेगेटिव एनर्जी को ही तो प्रमोट करता है बेसिकली उनके प्रभाव को हावी करता है तो